Hello everyone, greetings to all. This is Sakshi Aggarwal here in front of you with a new video on a new topic that is a very interesting theory of L. L. Thurstone theory of intelligence. So ये अपना CDP का या फिर साइकोलॉजी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। आज हम इनकी थ्योरी पढ़ेंगे। बात करें किन किन एस्पिरेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है तो CTET, DSSSB, KVS, NVS, REET या फिर आप ऐसा कोई एग्जाम दे रहे हो जिसमें थ्योरी कवर होती हो तो वो सभी एस्पिरेंट इस वीडियो को देख सकते हैं। सो, आज हम बात करेंगे कि बेसिकली एल एल थर्स्टोन ने कौन सी थ्योरी दी थी INTELLIGENCE की। इनकी दो थ्योरी जिनको मेजर माना जाता है वो फर्स्ट है फैक्टर एनालिसिस और सेकंड है PMA या फिर प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़। सो वो INTELLIGENCE को कैसे कवर करती है या फिर इन्होंने INTELLIGENCE के बारे में क्या कहा है वो सभी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। आपको अपने हिसाब से जो इंपॉर्टेंट लगे उसके आप पिक ले सकते हैं या फिर उसे कहीं राइट डाउन कर सकते हैं, whatever you think fit with you. So with this general info let's start the video और क्लासेस बिगिन। सबसे पहले है कि थर्स्टोन की थ्योरी ऑफ INTELLIGENCE है क्या। तो a major opponent of Spearman's theory was L L Thurstone. Thurstone का मानना था कि स्पीयरमैन ने जो थ्योरी दी थी, यानी कि स्पीयरमैन ने क्या बोला था कि एक जी फैक्टर होता है, यानी कि एक जनरल फैक्टर होता है INTELLIGENCE का, जो कि सभी मनुष्यों के अंदर होता है या फिर जो भी बच्चा बर्थ लेता है उसके अंदर एक जी फैक्टर होता है। पर थर्स्टोन का कहना है कि स्पीयरमैन ने जो कहा है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है कि एक बच्चे के अंदर एक ही जनरल फैक्टर होता है INTELLIGENCE का। उन्होंने इस बात का खंडन करते हुए अपनी थ्योरी को रखा है। सबसे पहले तो हमें यही बात याद रखनी है कि इन्होंने स्पीयरमैन का विरोध किया था, फिर स्पीयरमैन के अपोज में अपनी थ्योरी दी थी। After testing a large number of people on more than 50 different ability test, Thurstone concluded that there was no evidence for the general intelligence that Spearman had identified. यानी कि इन्होंने 50 से ज़्यादा एबिलिटी टेस्ट को लोगों पर टेस्ट किया और उसके बाद ये कंक्लूजन निकाला कि जैसा कि स्पीयरमैन ने कहा है कि कोई जी फैक्टर होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। Instead, Thurstone proposed that intelligence is composed of 7 primary mental abilities. जबकि इन, इनका मानना था कि एक नहीं 7 प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ के फैक्टर होते हैं जो किसी के अंदर पाए जाते हैं। He believed that a person intelligence needed to be a measurement of all 7 mental abilities and not just a measurement of one factor. इन्होंने कहा एक फैक्टर इंक्लूड नहीं होता, ये मल्टीपल फैक्टर होते हैं और इन्हीं का टेस्ट अगर ह्यूमन बीइंग की INTELLIGENCE के लिए किया जाएगा तो हम किसी ह्यूमन बीइंग की INTELLIGENCE का पता लगा सकते हैं। सो, आगे देखते हैं। सो, इनकी थ्योरी का अगर हम नाम देखेंगे क्या था तो ग्रुप फैक्टर थ्योरी था या फिर आप इसको प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़। सो हमें दोनों ही नाम याद रखने होंगे, ठीक है।
आगे है कि थर्स्टन ने डेफिनेशन ऑफ intelligence क्या कही थी या फिर उनके हिसाब से intelligence क्या है। तो intelligence considered as a mental trait, उन्होंने कहा है कि intelligence क्या है, एक मेंटल ट्रेट है, कैपेसिटी है जिससे हम इम्पल्सेस को क्या करते हैं, अपनी इम्पल्सेस को फोकल में लाते हैं। फोकल पॉइंट आपने साइंस में भी देखा होगा, केंद्र बिंदु होता है, यानी कि हम अपनी इम्पल्सेस को कहाँ पे केंद्र बिंदु में लाते हैं। अनफिनिश्ड स्टेज ऑफ फॉर्मेशन, यानी कि वो अनफिनिश्ड है, अभी भी क्रिएट हो रही है। Intelligence is there for the capacity for abstraction which is an inhibitory process, यानी कि intelligence क्या है, एक एब्स्ट्रैक्शन प्रोसेस है, यानी कि हम एब्स्ट्रैक्ट चीज़ से जब कुछ रीज़न निकालने लगे, कुछ लॉजिक निकालने लगे, तो वो intelligence के अंदर आएगा। तो ये सारी टर्म्स हमें याद करनी होगी, जैसे कि फर्स्ट है मेंटल ट्रेट, सेकंड है इम्पल्सिस फोकल, और तीसरा है आपका एब्स्ट्रैक्ट की कैपेसिटी, और फोर्थ इनहिबिटरी प्रोसेस। ये चारों अगर आपको लिखे दिखे किसी डेफिनेशन में तो हम क्या मानेंगे कि ये थर्स्टन की है। आगे देखते हैं कि साइकोलॉजिस्ट और जो थे उन्होंने intelligence के बारे में क्या कहा है कि अगर कोई ऐसा बच्चा जिसमें एबिलिटी है याद करने की, जिसमें एबिलिटी है प्रॉब्लम्स को रिकॉग्नाइज करने की, क्योंकि सॉल्यूशन तो बाद में आएगा, सबसे पहले तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी, और फिर अगर प्रॉब्लम क्रिएट हो गई उसके बाद उसको सॉल्यूशन ढूँढने में भी उसमें बच्चे के अंदर काबिलियत है, तो हाँ वो इंटेलिजेंट है। ठीक है, आगे बात करते हैं कि मेजर कंट्रीब्यूशन क्या रहा है अपने थर्स्टन के। तो फर्स्ट मैंने आपको बताया पीएमए रहा या फिर प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ रहा, और दूसरा क्या रहा कि मल्टीपल फैक्टर एनालिसिस रहा। उन्होंने माना कि एक बच्चे की बुद्धि एक जी फैक्टर पर डिपेंड नहीं करती है, मल्टीपल फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जो कि उन्होंने सेवन दिए। आगे देखते हैं अब प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ के बारे में उन्होंने क्या कहा। तो psychologist Louis L Thurstone 1887 to 1995, 1955 offered a differing theory of intelligence. Instead of viewing intelligence as a single or G factor or the general ability, Thurstone theory focused on seven different primary mental abilities. ये हमने पीछे ही पढ़ा था कि थर्स्टन ने क्या किया है, सात पे जोर दिया है। अब वो सात कौन सी ये लिखी हुई है। हालाँकि क्या है कि थर्स्टन की जो सात थी उसमें रिसेंटली उसने दो ऐड करी थी, मतलब कुछ टाइम पहले, तो वो नौ हो गई थी। वो नौ भी मैंने आगे स्लाइड में ली है, पर अभी अभी एक बार हम सात ही देखते हैं। सबसे पहला है एसोसिएटिव मेमोरी, यानी कि एक बच्चा क्या है, मेमोराइज कर सकता है, रिकॉल कर सकता है, पुराना कुछ जो उसको याद हो वो एक बार उसे दोहराने की कोशिश कर सकता है। एसोसिएट करता है बच्चा, यानी कि जोड़ता है किसी चीज़ को। अगर मान लो उसके साथ कोई ऐसा इंसिडेंट होता है जिसको, जिससे उसको कोई पुरानी बात याद होती है कि हाँ भाई पहले भी ऐसा हुआ था, तो बच्चा क्या करता है, उससे रिलेट करके इस वाले इंसिडेंट को सॉल्व करने की कोशिश करता है, इस वाली प्रॉब्लम से कैटल करने की कोशिश करता है। तो ये क्या आएगा आपका एसोसिएटिव मेमोरी के अंदर आएगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी, यानी कि एक बच्चे के अंदर लॉजिकल सोचने का एबिलिटी होता है, अरिथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व आउट करने का प्रॉब्लम सॉल्यूशन होता है। परपेचुअल स्पीड यानी कि अगर एक बच्चा डिफरेंस या फिर सिमिलैरिटी किसी भी ऑब्जेक्ट में निकाल पाए तो उसे हम परपेचुअल स्पीड कहेंगे। रीजनिंग वही एक बच्चा रीज़न कर सके, किसी चीज़ का रूल कर सके। स्पेशल विजुअलाइजेशन क्या है आपका कि एक बच्चा किसी चीज़ की जगह को देखकर माप सके, कुछ विजुअलाइज कर सके चीज़ों को। वर्बल कंप्रीहेंशन की वो किस तरीके से डिफाइन या फिर अंडरस्टैंड कर सकता है वर्ड्स को। वर्ड फ्लुएंसी यानी कि इसकी स्पीड कितनी है वर्ड फ्लुएंट की, किस किस रैपिडली वो क्या कर सकता है, वर्ड्स को प्रोड्यूस कर सकता है या फिर अपनी बात को रख सकता है, बोल सकता है। सो ये आपके इस तरीके से सेवन हो गए। आगे देखते हैं थर्स्टन एनालिसिस 56। ये बेसिकली कुछ नहीं है, बस ये है कि इसने 56 डिफरेंट टेस्ट चेक किए थे मेंटल एबिलिटीज़ के, तो इसलिए इसे थर्स्टन एनालिसिस 56 कहते हैं, याद कर सकते हैं अपन। थर्स्टन का स्केल क्या है? In psychologist the Thurstone scale was the first formal technique for measuring an attitude. ये याद रखना है कि अपना थर्स्टन ने जो स्केल दिया था वो एटीट्यूड को नापने के लिए था, ठीक है। It was developed by Thurstone in 1928 as a means of measuring attitudes towards religion. ये 1928 में दिया था उन्होंने ताकि हम एक बच्चे का एटीट्यूड चेक कर सके रिलीजन के लिए। Excuse me. Next one is Thurstone group factor theory. Louis Thurstone came out with a group factor theory. उन्होंने कहा कि बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं जिनका फैक्टर एनालिसिस करके हम एक बच्चे का मल्टीपल इंटेलिजेंट देख सकते हैं। Saying that intelligent is a cluster of abilities. These mental operations then constitute a group. A second group of mental operation has its own unifying primary factor. A third group has a third primary factor and so on. यानी कि एक से एक, एक से एक जुड़ा हुआ होगा। Each of them has its own primary factor. Each of these primary factors is said to be relatively independent of others. यानी कि ज़रूरी नहीं है एक दूसरे से मिला हुआ हो, इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं। He pointed out that there are 7 PMA and later on added 2 more. यानी कि पहले उन्होंने 7 बोले पर फिर उसके बाद 2 और ऐड किए थे। सो नेक्स्ट स्लाइड में हम देख भी सकते हैं दो नीचे के जो उसने ऐड किए। सबसे पहला डिडक्टिव रीजनिंग, यानी कि एक बच्चा क्या करेगा, अपनी लीक से हटकर कुछ अलग करेगा, लीक से हटकर कुछ अलग सोचेगा। और दूसरा क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर, यानी कि बच्चा क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग फैक्टर होगा उसके अंदर कि वो अगर उसके कोई पास प्रॉब्लम आती है तो उसका क्या कर सकता है, सॉल्यूशन कर सकता है, फिर उसका सॉल्यूशन सोच सकता है। अब एक क्वेश्चन था इंटेलिजेंस से रिलेटेड, तो मैंने इसमें डाल दिया क्रिस्टलाइज्ड इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है। सो उसका आंसर सी रहेगा अपना कि लर्निंग एंड एक्सपीरियंस। आगे हम देखते हैं कि क्रिस्टलाइज्ड इंटेलिजेंस बेसिकली होता क्या है। तो crystallized intelligence refers to the accumulation of knowledge, facts and skills, and they are acquired throughout life. People often claim that their intelligence seems to decline as they age.
Crystal intelligence basically है क्या कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है, हमारे एक्सपीरियंस से, हमारी लर्निंग से क्या होता जाता है कि हमारी नॉलेज में इन्हेंस इन्हेंसमेंट होता जाता है। हम नई नई चीज़ एक्यूमुलेट करते जाते हैं क्योंकि हमारी ऑब्जर्वेशन बढ़ती जाती है। इसलिए क्रिस्टलाइज का मतलब क्या है कि जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे हमारा नॉलेज का दायरा बढ़ेगा। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि उनकी याद करने की शक्ति वगैरह कम हो जाती है जैसे जैसे एज बढ़ती है, वो कुछ हद तक सच है। पर क्रिस्टलाइज INTELLIGENCE की बात करें तो ऑब्जर्वेशन की वजह से, एक्सपीरियंस की वजह से क्या होता है, हमारा जो नॉलेज है वो एक्यूमुलेट होता जाता है, यानी कि बढ़ता जाता है, इकट्ठा होता जाता है। अब इससे एक और टर्म रिलेट करी थी फ्लूइड INTELLIGENCE। तो फ्लूइड INTELLIGENCE क्या है कि फ्लेक्सिबल है, रीजनेबल है, यानी कि जैसे जैसे हम थिंक करते हैं वैसे वैसे हमारी INTELLIGENCE क्या होती जाती है, फ्लेक्सिबली चेंज होती जाती है। जबकि क्रिस्टल INTELLIGENCE क्या था, एक्यूमुलेशन था, यानी कि इकट्ठा होना था। आगे क्या है, psychologist Raymond Cattell first propose the concept of fluid and crystal intelligence and further developed the theory with his students John Horn. यानी कि हमें याद करना है कि रेमंड कैटल था जिसने पहली बार फ्लूइड और क्रिस्टलाइज्ड INTELLIGENCE का कॉन्सेप्ट दिया था। ठीक है, एक नंबर का क्वेश्चन एमसीक्यू अपना बन सकता है। उसके बाद इसे द कैटल और हॉर्न थ्योरी कहा जाने लगा फ्लूइड एंड क्रिस्टलाइज्ड INTELLIGENCE की, क्योंकि इन्होंने दोनों ने मिलकर बाद में और खोजें की इसके अंदर। Suggest that intelligence is composed of different abilities that interact and work together to produce overall individual intelligence. इनका मानना था कि ये दोनों ही मिलके क्या करते हैं, फ्लूइड और INTELLIGENCE, फ्लूइड और क्रिस्टलाइज एक इंसान का ओवरऑल इंडिविजुअल INTELLIGENCE करते हैं, यानी कि पूरा का पूरा उसको इंटेलिजेंट बनाते हैं। डायग्रामेटिक व्यू से आप देख सकते हैं फ्लूइड INTELLIGENCE क्या है, एक ग्लोबल कैपेसिटी है रीजन की, यानी कि आप बहुत तरीकों से सोचते हैं क्योंकि फ्लूइड है, फ्लेक्सिबल है, एबिलिटी होती है इसमें लर्न करने की न्यू थिंग्स, और थिंक करते हैं आप एब्स्ट्रैक्टली और सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम्स। जबकि क्रिस्टलाइज क्या है, एक फैक्ट पे डिपेंड करता है, एक्यूमुलेशन होता जाता है, जिससे जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा आप लर्निंग एक्सपीरियंस लेंगे, उतना ज़्यादा इकट्ठा होगा ये और इंक्रीज होता जाता है एज के साथ। ये THURSTON की अपनी थ्योरी रही, हमने इसको एक डायग्रामेटिक में व्यू कर दिया। THURSTON के seven skills of primary mental abilities. THURSTON ने क्या कहा था कि कोई जी फैक्टर नहीं होता है, उसने फोमस, फोकस किया था अपना सेवन प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ पे, जो कि था वर्बल मीनिंग, यानी कि एक बच्चा क्या कर सकता है, वर्बली कितने वर्ड्स को अंडरस्टैंड कर सकता है, डिफाइन कर सकता है, परसेप्चुअल स्पीड, यानी कि एक बच्चा अगर डिफरेंस या फिर सिमिलैरिटी निकाल सके किसी ऑब्जेक्ट में, रीजनिंग यानी कि जब वो रूल्स वगैरह रीजंस वगैरह क्रिएट कर सकें, नंबर यानी कि अरिथमेटिकली वो स्ट्रांग हो सके, रोट मेमोरी यानी कि रोट मेमोरी में बेसिकली इसने बोला था, यानी कि THURSTON ने बोला था कि बच्चा मेमोराइज कर सके या फिर रिकॉल कर सके पिछला, एसोसिएट मेमोरी भी कहा था। वर्ड फ्लुएंसी यानी कि एक बच्चे की रैपिडली कितनी स्पीड है किसी चीज़ को प्रोड्यूस करने की, अपने बातों को, अपनी वर्ड्स को। स्पेशल विजुअलाइजेशन था, यानी कि एक बच्चा विजुअलाइज कर सकता है क्या किसी चीज़ को, किसी चीज़ की जगह को देखकर, ठीक है।
सो ये अपने साथ थे। आई होप आपको समझ आया होगा। So if you like the video please press the thumbs up button और the like, share the video and subscribe my channel. Thank you, have a nice day.